नमस्कार दोस्तों राजुसर के नाम से इस यूट्यूब टैमे में आपका हर्दीक स्वागत है वीडियो की स्कड़ी के अंदर आज मैं एक नया टॉपिक लेके आया हूं और यह बहुती बैसिक और कॉमन टॉपिक है और इसका नाम है हाइपर सेंस्टिविटी रियेक्शन एक जाय्था मिनचकर इकrict धीक आइपर सेंस्थी विटी सैंसे अहीं किसी ृटी में कुछ एलर्जी रियेक्शन होते हैं कुछ देश इम्रते ह्लायों की फूट्स पर दिवेज Oak अइपर सेंस्थिटी उंसीट के अधर तो इसलिक नहीं गरता हो इसको सैंस्थिव रियेक् यह एक तो होती है immediate और दूसरी होती है delayed दो तरीके से हम इसको बोलते हैं एक होती है immediate और दूसरी होती है delayed जो immediate hypersensitivity reaction होती है यह तीन तरीके की होती है इसको type 1, type 2, type 3 के नाम से जानते है type 1, type 2 और type 3 और जो delayed hypersensitivity reaction होती है इसको type 4 के नाम से जानते है immediate और delayed और immediate hypersensitivity reaction होती है इसको type 1, type 2, type 3 के नाम से बोलते है delayed hypersensitivity reaction को type 4 बोलते है यह जो immediate hypersensitivity reaction है type 1 इसका दूसरा नाम है anaphyletic दूसरा नाम है एनाफाइलेटिक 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 डियेक्शन यह जो सेकिंड टाइप की रहती है इसको हम बोलते हैं हीमोलाइटिक जो थर्ड टाइप की है इसको हम बोलते हैं आर्तस रियेक्शन और यह जो फोर्थ टाइप की होती है इसको हम बोलते हैं delayed hypersensitory reaction cell mediated delayed बोलो cell mediated बोलो जो immediate hypersensitory reaction होती है इसको हम humoral या fluid mediated बोलते हैं इसके लिए word गामे लेता है humoral humoral या इसी को क्या बोलते है fluid mediated fluid mediated humoral या इसी को क्या बोलते है fluid mediated तो दो तरह की hypersensitive reaction हुई एक तो immediate और दूसरी delayed immediate को humoral या fluid mediated बोलते हैं delayed को type 4 या self-mediated बोलते हैं यह जो fluid mediated रहे हैं इसमें further तीन टाइप है type 1 type 2 और type 3 type 1 को हमने बोला एनाफालेटिक reaction type 2 को हमने बोला cytolight reaction और type 3 को हमने बोला और तरस reaction अब हम पढ़ता हैं कि इन जो reactions है immediate और delayed type 1 और type 2 और type 3 जो immediate के अंदर आता है और type 4 जो हो दिलेड के अंदर आता है तो यह जो immediate hypersensitive reaction है जिसको हमने fluid mediated hypersensitive reaction बोला इसके example की अगर आपन बात करें सबसे पहले मैं लोगा type 1 को और type 1 जो होती है इसको दूसरा नाम हमने बोला एनफाइलेटिक reaction एनफाइलेटिक रियक्शन और इसमें IgE जो होती है immunoglobin E allergic जो situation होती है उसमें बढ़ते है उसका लेवल जो होता है यह type 1 में increase जैखने को मिलता है IgE immunoglobin E का लेवल वहां पर बढ़ा जैखने को मिलता है यह type 1 reaction किन किन condition में जैखने को मिलती है एक मिनो में समया पर लिखते है एफ ट्रिपल एडी एफ का मतलब यहां पर food allergy F को मैं denote करता हूँ food allergy से food allergy A को मैं denote करता हूँ atopic dermatitis dermatitis इस A को मैं denote करता हूँ allergic rhinitis rhinitis इस A को मैं denote करता हूँ asthma और इस D को मैं denote करता हूँ drug reaction ड्रग reaction एनाफाइलर्टिक जो reaction है वो उसको मैंने एक मिनो मिक्स से लिखा है एफ ट्रिपल एडी और यहां आप का मनतब है food allergy A है atopic dermatitis A है allergic rhinitis और A है asthma और D को मैंने denote किया drug reaction यह इसके example माले जाते है type 1 hypersensitive reaction के IgE का level इसमें क्या दैकने को मलता है increase that यह बात आपको याद रचनी exam में example से question कुझे जाता है कि इसमें यह एक से type 1 reaction किसमें हो रही है तो type 1 reaction किन किन में हो रही है type 1 reaction food allergy के दवरान होती है type 1 reaction atopic dermatitis में होती है type 1 reaction allergic rhinitis में होती है और ताइप 1 reaction अस्तमा के अंदर देखने को बिलता है दूसरे तरह का जो reaction है उसको मैं type 2 के नाम से जानता हूं और type 2 जो hypersensitive